तो पहली जो हमारी मिस्टेक है और जो हर बीगिनर्स करता है वो क्या है कि जब भी हम जिम में जाते हैं और वर्काउट स्टार्ट करते हैं तो हम focus करते हैं सिर्फ अमने bicep के उपपर और हम क्या करते हैं कि daily bicep मानने लगते हैं ये गलती starting में मैंने भी करी है और मैंने अपनी आखोक से ये अपनी gym के अंदर होते वे देखिए जिस gym में मैं workout करता हूँ उस gym के अंदर मैंने ये गलती कई beginners को करते हुए देखा है कि वो जब भी आते हैं तो उनका कोई साभी workout हो suppose अगर वो chest मार रहे हैं तो chest मारने के साथ साथ फिर बाद में जैसी उनका chest workout खतम होता है तो वो bicep मानने लगते हैं उनको ऐसा लगता है कि डेली bicep मानने से bicep जल्दी ग्रोगा और यही beginners की सबसे बड़ी गलती है तो आप कभी भी ऐसी गलती ना करें क्योंकि bicep एक छोटा मसल है और अगर आप bicep को daily मारेंगे तो होगा क्या कि bicep को recovery करने का time नहीं मिलेगा और जब उसे recovery करने का time नहीं मिलेगा तो वो grow नहीं होगा अब लोगों को लगता क्या है कि अगर हम daily bicep मारते हैं तो एक pump आ जाता है अब हो ही उनको लगता है कि pump हो गया तो मतलब bicep grow हो गया लेकिन यह सबसे बड़ी गलती है तो आप यह गलती ना दरी